आज की इस डिजिटल कक्षा में आप सबका स्वागत है। मैं परवीन सुल्ताना के जी बी वर्गर SIDDIPET ज़िले से हूँ।
प्रणाम बच्चों, आज के इस वीडियो द्वारा सीखेंगे संयुक्त व्यंजन किसे कहते हैं, पुनः स्मरण करेंगे। हिंदी वर्णमाला के अगले ज्ञ और श्र संयुक्त व्यंजन के बारे में सीखेंगे। वे किन दो व्यंजनों के योग से बने हैं तथा उच्चारण स्थान के बारे में सीखेंगे। ज्ञ और श्र संयुक्त व्यंजन को लिखना तथा उच्चारण करना सीखेंगे। ज्ञ और श्र संयुक्त व्यंजन के प्रयोग से बने कुछ शब्दों को उदाहरण के रूप में सीखेंगे। संयुक्त व्यंजन, संयुक्त का अर्थ है जुड़ा हुआ या मिला हुआ। परिभाषा अगर हम पुनः स्मरण करने हेतु देखें तो दो अलग-अलग व्यंजनों के परस्पर संयोग या मेल से बने व्यंजन को संयुक्त व्यंजन कहते हैं। हिंदी वर्णमाला में इनकी संख्या कितनी है? चार है। वे हैं क्ष, त्र, ज्ञ, श्र। किन दो व्यंजनों के योग से संयुक्त व्यंजन बना है तथा उसके उच्चारण स्थान के बारे में जानेंगे। संयुक्त व्यंजन, पिछले वीडियो में हमने क्ष और त्र संयुक्त व्यंजन के बारे में जानकारी प्राप्त की थी। आज के इस वीडियो में हम ज्ञ और श्र संयुक्त व्यंजन के बारे में सीखेंगे। ज प्लस य के योग से ज्ञ बना है, जिसका उच्चारण स्थान तालु तथा तालु है। श प्लस र के योग से श्र संयुक्त व्यंजन बना है, जिनका उच्चारण स्थान तालु तथा मूर्धा है। ज्ञ और श्र संयुक्त व्यंजन लिखना तथा उच्चारण करना। तो स्क्रीन पर बताए जा रहे इस अक्षर को देखिए, इसे क्या कहते हैं? ज्ञ। किस प्रकार से लिखा जाता है देखिए ध्यानपूर्वक। हाँ, तो बोलिए बच्चों, इस अक्षर को क्या कहते हैं? ज्ञ। क्या कहते हैं? ज्ञ। फिर से उच्चारण कीजिए, ज्ञ। ज्ञ संयुक्त व्यंजन से बने कुछ शब्द हम यहाँ पर सीखेंगे। ज्ञ से ज्ञान, यह शब्द ज प्लस य प्लस आ की मात्रा प्लस न के योग से बना है। ज्ञ से ज्ञानी, ज प्लस य प्लस आ की मात्रा प्लस न प्लस ई की मात्रा के योग से बना है। ज्ञ से ज्ञान योगी। यह शब्द ज प्लस य प्लस आ की मात्रा प्लस न प्लस य प्लस ओ की मात्रा प्लस ग प्लस ई की मात्रा के योग से बना है। ज्ञ से ज्ञानवर्धक। यह शब्द ज प्लस य प्लस आ की मात्रा प्लस न प्लस व प्लस र प्लस ध प्लस का के योग से बना है। तो बच्चों देखिए अगला शब्द कौन सा है? ज्ञ से ज्ञान कोश। यह शब्द ज प्लस य प्लस आ की मात्रा प्लस न प्लस क प्लस ओ की मात्रा प्लस श के योग से बना है। ज्ञ से यज्ञ। यह शब्द य प्लस ज प्लस ईया के योग से बना है। ज्ञ संयुक्त व्यंजन के साथ अन्य वर्ण जोड़कर शब्द बनाना सीखेंगे। स्क्रीन पर कुछ वर्ण दिए गए हैं। दो वर्णों को ज्ञा से मिलाते हुए अलग अलग शब्द बनाना है। अ, सम और ज्ञा, तीन गोलों में तीन वर्ण दिए गए हैं। तो देखिए बच्चों, आ और ज्ञ मिलकर बन गया आज्ञा, संग ज्ञा मिलकर बन गया संज्ञा। अगला अक्षर कौन सा है स्क्रीन पर देखिए। हाँ, इसे क्या कहते हैं? श्र। किस प्रकार से लिखा जाता है देखिए। हाँ, तो इस संयुक्त व्यंजन को क्या कहते हैं? श्र। क्या कहते हैं? श्र। फिर से मेरे साथ आप भी उच्चारण कीजिए, श्र। श्र संयुक्त व्यंजन से बने कुछ शब्द हम यहाँ पर सीखेंगे। श्र से श्रोता। यह शब्द श प्लस र प्लस ओ की मात्रा प्लस त प्लस आ की मात्रा के योग से बना है। अगला शब्द कौन सा है देखिए, श्र से श्रीमान। यह शब्द श प्लस र प्लस ई की मात्रा प्लस म प्लस आ की मात्रा प्लस न के योग से बना है। श्र से श्रीमती। यह शब्द श प्लस र प्लस ई की मात्रा प्लस म प्लस त प्लस ई की मात्रा के योग से बना है।
अगला शब्द श्र से श्रम। श्रम शब्द श प्लस र प्लस मा के योग से बना है। श्र से श्रामिक। यह शब्द श प्लस र प्लस आ की मात्रा प्लस ई की मात्रा प्लस म प्लस का के योग से बना है। श्र संयुक्त व्यंजन के साथ अन्य वर्ण या शब्द जोड़कर
श्र वाले शब्द बनाना सीखेंगे।
तो देखिए बच्चों, यहाँ पर स्क्रीन पर क्या दिए गए हैं? श्र, एक गोले में श्र दिया गया है और एक बाजू में गोले में म और नीचे के गोले में वन शब्द दिया गया है। इन्हें जोड़कर हमें यहाँ पर शब्द बनाना है। श्र और म मिलकर बन गया श्रम। श्र और वन को मिलाकर बन गया श्रवण। इस वीडियो द्वारा हमने सीखा, क्या सीखा? संयुक्त व्यंजन के बारे में सीखा। हिंदी वर्णमाला के ज्ञ और श्र संयुक्त व्यंजन के बारे में सीखा। वे किन दो व्यंजनों के योग से बने हैं तथा उच्चारण स्थान के बारे में सीखा। ज्ञ और श्र संयुक्त व्यंजन को लिखना तथा उच्चारण करना सीखा। ज्ञ और श्र संयुक्त व्यंजन के प्रयोग से बने कुछ शब्दों को उदाहरण के रूप में सीखा। ज्ञ और श्र संयुक्त व्यंजन के साथ अन्य वर्ण जोड़कर शब्द बनाना सीखा।
आशा करती हूँ आज का यह वीडियो आप सबको अच्छे से समझ में आ गया होगा। फिर अगले वीडियो में मिलेंगे। धन्यवाद।